13 साल की हुई बच्चन्स की लाडली अराध्या किसी को याद नहीं रहा इश्वर्या की बेटी का जनम दन मम्मी ने नहीं किया पोस्त तो पापा भी शेक और दादा मिताब ने भी नहीं दी सोशल मीडिया पर बधाई तो लोगों ने पूछा क्या वाकई अलग हो गई है बच्चन फैमिली 16 नमबर का दिन पॉलिवड आक्टरिस इश्वर्या राए बच्चन के लिए हर माइने में बेहत खास होता है आखर इस दिन आश की कलौती और राज कुमारी जैसी बेटी अराध्या का जनम दिन जो होता है इस साल इश्वर्य रभिशेक की प्रिंसेस पूरे 13 साल की हो गई है तो जितना खास ये दिन था उतना ही फीका इसका सेलिब्रेशन भी रहा आखर इस साल बच्चन परिवार में से किसी ने भी अराध्या को जनम दिन की बधाई सोशल मीडिया पर जो नहीं दी जहां तेरवे जनम दिन पर अराध्या की वर्सटाइल मम्मी अश्वर राय ने भी उनके लिए कोई पोस्ट शेयर नहीं किया जैसा कि वो हर साल किया करती थी पिछले साल भी आश ने अराध्या के साथ क्यूट पिक्चर्स पोस्ट कर उन्हें बधाई दी थी लेकिन इस साल बेटी के बवर्दे के एक दिन बाद तक श्वर्या का इंस्टेग्राम हैंडल सूना का सूना ही पड़ा हुआ है अब एश ने अभी तक कोई पोस्ट क्यों नहीं किया इसकी वज़ा का खुलासा तो नहीं हो पाया है लेकिन अन्बन के अफ़ाओं के बीच फैंस इस उम्मीद में जरूर बैठे हुए थे कि अभिशेक जरूर खास अंदाज में बेटी को विश करेंगे लेकिन जब अभिशेक के इंस्टा हैंडल पर बेटी के जनम दिन के एक दिन बाद तक कोई भी पोस्ट नहीं किया गया तो फैंस की इन उम्मीदों पर पानी भी फिर गया पिछले साल जहाँ अभिशेक ने बेटी को अपने प्रिंसेस बताते हुए उन्हें बदे की विश दी थी तो इस साल अभिशेक ने बेटी के लिए ऐसा कुछ भी नहीं किया और ठीक है ऐसा ही सुनपन अराध्या के दादा और विग्व्य मिताब बच्चन के सभी सोशल मीडिया हैंडल्स पर भी दिखाए दिया पोती के जनम दिन पर अमिताब के और से कोई भी बधाई सोशल मीडिया पर नहीं आई जिसने एक बार फिर लोगों को कयास लगाने पर मजबूर कर दिया है कि बच्चन परिवार में कुछ भी ठीक नहीं है तभी तो इंटरनेट यूजर्स के बीच चर्चा भी छड़ गई है एक शक्स ने कहा है बिचारी बच्ची उसका जनम दिन भी भूल गए तो एक यूजर्स ने लिखा अराध्या को भी बच्चिंस ने अलग कर दिया है एक शक्स ने अभी शेक से सवाल किया आप अपनी फिल्म प्रिमोट करने के लिए पोस्ट कर सकते हैं बेटी के लिए नहीं एक अन्य यूजर्स का कहना रहा इसलिए अश्वर्या बेटी को लेकर जलसा से चली गई न लोगों के रियाक्शन से एक साफ जाहर है कि वो इस बात से काफी डिसपॉइंट हुए कई लोग तो सोशल मीडिया पर अमिताब और अराध्या के पापा भी शेक की आलोशना भी कर रहे हैं आखर अराध्या की मोस्ट पेशल डे पर उन्हें फैमिली की किसी भी मेंबर की विष्ट जो सोशल मीडिया पर नहीं मिली है आपको बता दें कि अराध्या अकसर अपनी मा इस्वर्या की प्रोटेक्टिव अंदाज को लेकर चर्चा में बनी रहती हैं एश्वर्या जहां भी जाती हैं अराध्या उनके साथ होती है हाला कि लोग बाप बेटी की बॉंडिंग को लेकर भी सवाल करते हैं क्योंकि पिछले कुछ समय से अराध्या अपने पिता के साथ नजर नहीं आई है गौर तलब है कि अभी शेक बच्चन और रेश्वर राय की शादिशुदा लाइफ में आए तनाव की चर्चा इन दिनों जोरों पर है ऐसी अफ़ाहे हैं कि दोनों जल्द ही तलाक ले सकते हैं हालाक इस बारे में अब तक बच्चन परिवार में से किसी ने भी कुछ नहीं कहा है ब्योर रेपोर्ट इट्वेंटिफोर